हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला के संजौली में एक मस्जिद को लेकर विवाद खड़ा हो गया है और पिछले रविवार को देखा हमने कि किस तरह से प्रदर्शन हुआ और आज भी न केवल संजौली बल्कि यहाँ विधानसभा के पास चौड़ा मैदान के पास भी एक प्रदर्शन हुआ। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ नेता प्रतिपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं। सर, किस तरह से देख रहे हैं आप इस पूरे घटनाक्रम को और ये हुआ कैसे?
देखिए, इस सारा घटनाक्रम घटित हुआ, एक कन्फ्लिक्ट हुआ एक गांव में और ये बताया गया उसमें कि जो झगड़ा करने वाले लड़के हैं वो मस्जिद में यहाँ पर शेल्टर लेते हैं, यहाँ रहते हैं। चीज़ें आगे बढ़ी और यहाँ तक पहुंची। और दूसरी बात, जब ये सारा मामला जब ध्यान में आया है तो विधानसभा के अंदर भी इस मामले को उठाया गया। मालूम पड़ा कि 2010 में पहले ही इनके खिलाफ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन शिमला में इनके मामला दर्ज हुआ था और मामला दर्ज होने के बाद भी ये कंस्ट्रक्शन लगातार धीरे धीरे चलती रही और चार मंजिला भवन वहां पर खड़ा कर दिया। पुरानी कहानी अगर देखते हैं, इस पर जो जानकारी मिली है कि, कि एक दर्जी आया था और एक ढारा बना करके उसने काम की शुरुआत की थी और बाद में कुछ और दर्जियों को लेकर के और लोगों को लेकर के आया और इस तरह से वहां पर लोगों की संख्या भी बढ़ती रही। और अब वहां पर जो स्ट्रक्चर बना है वहां पर तीन तीन चार चार सौ लोग जो वहां पर जो है वो एकदम जो बस्ती के अंदर, यानी कि उस इसके अंदर जो है वो न, उसमें मस्जिद में आते हैं। उसके कारण स्थानीय लोगों को भी परेशानी है क्योंकि बहुत टाइट है, कंजस्टेड वो एरिया है, वो भी एक बात है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस सारी घटनाक्रम में जो बात आई है कि सरकारी ज़मीन है, सरकारी ज़मीन पर जो निर्माण हुआ वो निर्माण अवैध है। इसको हिमाचल प्रदेश सरकार के, कांग्रेस की सरकार के मंत्री ने भी विधानसभा के अंदर कहा। और इसके अलावा जब आगे बढ़ करके बात आई कि अवैध निर्माण है और उसके बाद ये संख्या कुछ लोगों की इस प्रकार की यहाँ शिमला में देखने को चारों तरफ मिल रही है, जिनके बारे में मालूम ही नहीं है कि ये लोग हैं कहाँ के, ना उनका रजिस्ट्रेशन है, ना कोई रिकॉर्ड है उनका, ना ही आ, उनकी आइडेंटिफिकेशन का प्रोसेस कोई शुरू किया है सरकार, वेरिफिकेशन का कोई प्रोसेस शुरू किया नहीं है।
है कौन? वेरिफिकेशन भी नहीं हुआ।
इसलिए मंत्री ने, कांग्रेस के ही मंत्री ने कहा कि इनका वेरिफिकेशन होना चाहिए, कहीं इनमें से ऐसे नहीं हो कि, कि रोहिंग्या जो बांग्लादेश से आकर के यहाँ पर अपना कारोबार करते हो। तो इन सारी चीज़ों को लेकर के एक स्थिति तो ये बनी कि कांग्रेस में बहुत लोग जो है वो भी समर्थन में इसमें कि इनके खिलाफ तो होना चाहिए, क्योंकि चिंता का विषय बना है, क्योंकि हिमाचल एक शांतिप्रिय प्रदेश है और यहाँ कोई भी आदमी कोई भी कारोबार करना चाहता है उसे कोई दिक्कत नहीं आती है, सब लोग सीधे आदमी हैं, सरल आदमी हैं, उनको कोऑपरेट करते हैं। तो यही स्थिति यहाँ चारों तरफ हम देख रहे हैं कि इस इस कारण से बहुत बड़ी संख्या एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की बढ़ गई यहाँ पर।
अब बात सिर्फ आज जो प्रदर्शन चल रहा है, प्रदर्शन में मुद्दा उनका यही है कि अगर ये निर्माण साबित हो गया कि अवैध है तो इसको डिमोलिश करना चाहिए, इसको हटाना चाहिए। हम इसको मांग कर रहे हैं कि इसको हटाना चाहिए, इसको तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए और एक संदेश जाना चाहिए। तो मुझे लगता है कि सारी चीज़ को लेकर के कोई कंफ्यूजन जब नहीं है तो कार्रवाई होनी चाहिए, कार्रवाई में विलंब नहीं होना चाहिए। लोग आक्रोशित हैं, गुस्से में हैं और कार्रवाई के लिए मैं मुख्यमंत्री जी से भी हमने आग्रह किया, लेकिन विचित्र हमको तब लगा जब हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कुछ और तरह से ही बातों को प्रेजेंटेशन दे रहे हैं। और ये वो मुख्यमंत्री हैं वर्तमान जो कांग्रेस पार्टी के, जिन्होंने सरकार बनने के बाद पहला बयान ये दिया था कि हिमाचल प्रदेश में सतानवे प्रतिशत हिंदू हैं, उसके बावजूद भी मैं हिंदूवादी पार्टी को हरा करके आया हूं। कहीं बैक ऑफ द माइंड उनके ये जहन में ही ये बात है <coughs> जो उनको नहीं बोलनी चाहिए थी। और दूसरी बात, ऐसी बात अगर मुख्यमंत्री प्रदेश का कहता है कि कुछ लोग जो गलत काम करते हैं उनके हौसले बढ़ जाते हैं, और इसका इसका परिणाम मुझे लगता है कि ये सारी चीजें हैं।
सर सर कोई टेंशन आपको लग रहा है कि इस वक्त कोई स्टेप अगर ऐसा उठा या किसी नेता या किसी संगठन की तरफ से कोई ऐसी बात कही तो टेंशन हो सकती है, क्योंकि ये तो बहुत महीन धागा है, कभी भी टूट सकता है।
नहीं, देखिए, इस बात को मैं बड़ा साफ कहना चाह रहा हूँ कि तनाव देख रहा हूँ मैं है, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन इस तनाव को ठीक करने की जिम्मेवारी सरकार की है। सरकार <clears throat> जल्दी कार्रवाई करती है तो चीज़ें ठीक हो सकती है, अगर कार्रवाई नहीं करेगी तो निश्चित रूप से ये चिंता का विषय है।
सर का, कहा जा रहा है कि अब ये रातों रात तो खड़ी नहीं हुई बिल्डिंग, आपके कार्यकाल में क्या हुआ सर? क्या उस वक्त कोई ऐसी टेंशन थी या उस वक्त भी क्या आवाज़ें थी ऐसी?
नहीं, देखिए, इस बात को लेकर के बात ध्यान में आ रही है कि 2010 का मामला है, जब उनको नोटिस दिया गया था, उसके बाद ये कंस्ट्रक्शन का प्रोसेस लगातार थोड़ा-थोड़ा चलता रहा। मुझे मालूम नहीं एग्जैक्ट कब ये बताया जा रहा है कि 2018 में, 2018 के पहले पहले जो ये भवन बन करके, हम तो 2017 यानी कि लास्ट दिसंबर में सत्ता में आए, 2018 में हम सत्ता में आए, तो उस वक्त ये नोटिस भी नहीं हुआ, किसी किसी व्यक्ति ने इस बारे में शिकायत भी नहीं की, और ये कंस्ट्रक्शन अवैध है ये भी मामला हमारे ध्यान में लाए नहीं किसी ने। लेकिन मुझे लगता है कि जब ध्यान में आया तो इसका संज्ञान लेते हुए कार्रवाई होनी चाहिए तुरंत।
सर, जो आपने एक और आपने बात कही उसका सीधा संबंध जो है अब आ, पुलिस और जो स्थानीय प्रशासन है उसको लेकर भी उठता है कि अधिकारियों ने भी कोताही बरती कि कौन जो है विदाउट वेरिफिकेशन है यहाँ पर है, रजिस्ट्रेशन यहाँ पर नहीं है, और क्या एक ही आईडी से आईडी किसी की कोई और आ रहा है?
ना, मैं इस बात को लेकर बड़ा साफ कह रहा हूँ कि ये देश सबका है, इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन अगर देश के नागरिक हैं तो अपनी आइडेंटिफिकेशन छुपाने में में क्यों, मतलब उनको दिखाने में क्यों हाँ। परेशानी है, वो दिखानी चाहिए उनको। और दूसरी बात, अगर गवर्नमेंट रजिस्ट्रेशन उनकी करती है तो रजिस्ट्रेशन उनको करना चाहिए। तो यही मुझे सिर्फ कहना है कि इस सारे मामले को अब गंभीरता से सरकार को लेना चाहिए, संज्ञान लेना चाहिए। और ऐसी संख्या कितने लोगों की है, कहाँ से हैं, ये तो जानना बहुत आवश्यक है ना।
सर, प्रदर्शनकारियों से आप क्या कहेंगे और क्या आप इस पर मुख्यमंत्री से भी बात करेंगे, क्योंकि मसला काफ़ी गंभीर है। हालांकि अवैध निर्माण की आप बात कर रहे हैं कि कहीं कोई ऐसी तनाव या टकराव की स्थिति ना आए, क्योंकि हिमाचल के लोग भी बाहरी राज्यों में काम करते हैं।
देखो, मुख्यमंत्री जी से तो हमारा इस बात के लिए आग्रह कि वो किसी भी चीज़ को गंभीरता से लेते नहीं है, और ख़ासतौर से पर्टिकुलरली जो उनका स्वभाव रहा है, जब उन्होंने इस प्रकार की भाषा का इस्तेमाल किया है शुरू में, तो मुझे बहुत बड़ी उम्मीद नहीं है। लेकिन मेरा उनसे आग्रह है, शांति प्रिय प्रदेश है, ये संदेश नहीं जाना चाहिए यहाँ से, और ये कॉन्फ्लिक्ट की तरफ चीज़ें नहीं बढ़नी चाहिए, तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए, इससे पहले कुछ और चीज़ें हो जाएगी।
प्रदर्शनकारियों से क्या?
प्रदर्शनकारियों से मैं कहूँगा कि कानून को अपना काम करने दीजिए, आप शांति बनाए रखें और आपकी भावनाओं का जो है वो आपकी भावना हम तक पहुंच गई है, पूरे देश तक पहुंच गई है, मुझे लगता है कि इतना पर्याप्त है।